Hello friends, कैसे हो? I hope अच्छे होंगे। Welcome back to beauty tips by Babli. मेरा नाम बबली है और मैं आपके लिए बिल्कुल 100% ट्रस्टेड होम रेमेडीज लाती हूँ। आज भी मैं आपके लिए इतनी कमाल की remedy लेकर आई हूँ जो आपके चेहरे पर गुलाबी निखार लाने वाली है, आपकी रंगत को निखार कर आपके सारे दाग धब्बों को ख़त्म करेगी, पिगमेंटेशन है उन्हें ख़त्म करेगी, डार्क स्पॉट्स हैं, काले तिल हैं उन्हें ख़त्म करेगी, आपके चेहरे पर गोरा निखार लाएगा। आज का ये फेस पैक एक ही बार में आपके चेहरे पर विजिबल चेंज आएगा। बहुत अच्छी remedy है, तो फ्रेंड्स आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, बिल्कुल नेचुरल है। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे आप एक चुकंदर यानी कि Beetroot, और मैं इस चुकंदर को यहाँ पर घिस लूँगी कद्दूकस के द्वारा। आप चाहे तो इसे पीस भी सकते हैं। ये देखिए इस तरह की हो गई है पीस कर। मैंने इसका एक टुकड़ा घिस लिया है। चुकंदर में इतने सारे तत्व होते हैं, आप देख सकते हैं। मैंने लगा दिया स्क्रीन में, आप ये सारे पढ़ सकते हैं। कमाल के रिजल्ट देता है चुकंदर हमारी स्किन के लिए, हमारी सेहत के लिए। तो फ्रेंड्स अब मैं क्या करूँगी, देखिए अब मैं इसका यहाँ पर रस निकाल लेती हूँ। ये मैंने घिस के रखी है। तो फ्रेंड्स इसमें इतने अच्छे तत्व होते हैं, ये एंटी एजिंग के लक्षणों को दूर करता है, स्किन को अंदर से निखारने में काम करता है। पिंपल है, एक्ने है, दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, उनको ख़त्म करता है। स्किन की अनइवन टोन को ठीक करता है, क्योंकि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। स्किन में मेलानिन के प्रोडक्शन को भी ये बहुत कम करता है, जिससे स्किन हमारी गोरी नज़र आती है। स्किन को साफ करता है, स्किन पर पिंक ग्लो लाने में बहुत हेल्प करता है। तो ये हो गया हमारा चुकंदर का रस तैयार। अब क्या करना है फ्रेंड्स, आपको लेना है एक बाउल अलग से और उसमें डालना है आपको aloe vera gel. Aloe vera gel में मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स का खजाना पाया जाता है, फोलिक एसिड होता है, vitamin A, vitamin B2, vitamin B6 पाया जाता है, जो दाग धब्बों को, एंटी एजिंग के लक्षणों को, पिगमेंटेशन को, इन सबको ये ख़त्म करने में बहुत हेल्प करने वाला है। स्किन को रिपेयर करने वाला है, आपकी झुर्रियों को भी ख़त्म करने वाला है। तो 2 चम्मच मैंने ले लिया एलोवेरा जेल। अब डालना है इसमें आपको आधी चम्मच ग्लिसरीन। ग्लिसरीन में इतने अच्छे तत्व होते हैं, ये डैमेज स्किन को रिपेयर करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है, दाग धब्बों को, झुर्रियों को, झाइयों को ख़त्म करने में बहुत हेल्प करता है। स्किन नरम बनती है, मुलायम बनती है ग्लिसरीन से, और स्किन की सफाई भी करता है, डेड सेल्स को रिमूव करता है। तो इसके बाद लेना है फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा बादाम ऑयल या विटामिन ई के कैप्सूल डाल लीजिए, या थोड़ा सा कोकोनट ऑयल ले लीजिए अगर आपके पास ये नहीं है।
तो फ्रेंड्स, मैं जो भी जितने भी तेल आपको बता रही हूँ इनमें सब में विटामिन ई पाया जाता है, जो स्किन पर पड़ी झुर्रियों को और दाग धब्बों को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करने वाला है, स्किन को मुलायम बनाने वाला है और आपके ड्राई स्किन को बहुत ही प्यारा सा ग्लो देने वाला है। तो फिर देखिए, हमने ले लिया बादाम के तेल की 3-4 बूंदें और उसके बाद हमने डाल लिया इसमें वही चुकंदर का रस जो हमने निकाला था, और डालकर इन सारी चीज़ों को यहाँ पर खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है बस, और कुछ नहीं डालना है इसमें, बस इतना ही करना है आपको। 1-1.5 चम्मच आपको इसमें ये रस डालकर मिक्स कर लेना है। ये बहुत अमेजिंग फेस पैक बनकर तैयार होगा फ्रेंड्स। ये आपकी डल स्किन को, डैमेज स्किन को रिपेयर कर देगा, चमक ला देगा स्किन में। स्किन पर जितने डार्क स्पॉट्स हैं, झाइयाँ हैं, उन सबको ये ख़त्म करता चला जाएगा जैसे जैसे आप इसे यूज करेंगे। ये जो remedy है फ्रेंड्स, आपको इंस्टेंट ग्लो देगी, इतना प्यारा ग्लो देगी। आप अभी रिजल्ट देखिएगा वीडियो में आगे, इतना अच्छा ग्लो देगी आपके चेहरे पर ये कि आप फेशियल भूल जाएंगे पार्लर का महंगे से महंगा। तो आपको क्या करना है, मिक्स करके इसे अपने चेहरे पर लगाना है। चाहे तो ब्रश से लगा लीजिए या हाथ से लगा लीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको अपना चेहरा पहले साफ़ करना है, मेकअप लगाया तो उसे हटाइए और आपको फिर इसे लगाना है। फ्रेंड्स, आपको इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करने के बाद में आपको इसकी मसाज करनी होगी। कम से कम 2-3 मिनट तक अच्छे से इसकी मसाज करिएगा, जैसे कि फेशियल की क्रीम की मसाज करते हैं, फेशियल करते हैं अपने चेहरे पर, ठीक उसी तरह से आपको इसकी मसाज करनी है खूब बढ़िया तरह से। ये क्या करेगा ना, ऐसे अगर आप इसे इस तरह से करेंगे तो ये आपकी डेड स्किन को रिमूव करके आपके नए सेल्स को ग्रो करेगा, आपकी स्किन में चमक लाएगा, आपके रंग को निखारने में हेल्प करेगा। आपके डार्क स्पॉट्स पड़े हैं स्किन पर, काले तिल हैं, जैसे झाइयाँ हैं, उनको ये ख़त्म करने में बहुत हेल्प करेगा। स्किन की निचली परत पर जाकर, हमारी स्किन की 3 सतह होती हैं, गहराई में जाएगा अंदर से और उन्हें खींचकर बाहर निकाल कर लाएगा, सारी स्किन को साफ करेगा। तो बहुत अच्छी तरह से आपको इसकी मसाज करनी होगी फ्रेंड्स, तब ये हमारी ये remedy अच्छे से वर्क कर पाएगी स्किन पर। तो खूब अच्छी तरह से मसाज करके आपको फिर इसे दोबारा हल्का सा अप्लाई करना है अपने चेहरे पर और लगाकर छोड़ देना है कम से कम 15-20 मिनट के लिए। फ्रेंड्स, जब भी आप इसे यूज करें तो अपने चेहरे पर कोई साबुन या फेस वॉश नहीं लगाना है, बस इस चीज़ का आपको बहुत ज़रूर ध्यान रखना है। और फिर 15-20 मिनट बाद आपको अपना चेहरा धो लेना है और धोने के बाद ज़रा अपना चेहरा देखिएगा आईने में, कितना ग्लो आएगा, कितना निखार पाएंगे आप अपनी स्किन पर। अभी रिजल्ट दिखाती हूँ मैं आपको।
ये remedy फ्रेंड्स आपको इंस्टेंट ग्लो देगी, इंस्टेंट बिल्कुल। अगर आपको किसी पार्टी में जाना है, किसी शादी में जाना है या कहीं बाहर जाना है किसी भी काम से, तो आप इसे करिए, इस remedy को, तुरंत आपके चेहरे पर ग्लो आएगा, तुरंत निखार आएगा आपके चेहरे पर। इतना अच्छा इसका रिजल्ट है। मैंने इसे यूज किया है फ्रेंड्स, जब भी मैं आपको ये बता रही हूँ। तो देखिए आप रिजल्ट देख सकते हैं, कितनी निखर गई है मेरी स्किन, कितना ग्लो आया है मेरे हाथ पर। ऐसे ही आपका चेहरा हो जाएगा जब आप इसे हफ्ते में कंटिन्यू लगाएंगे। हफ्ते में आप इसे 5 दिन भी लगा सकते हैं, 4 दिन भी लगा सकते हैं, चाहे तो फ्रेंड्स आप इसे डेली भी लगा सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। आप इसे रोज़ भी लगा सकते हैं। इतना अच्छा आज का ये फेस पैक है। आप देखिए चेंज देख सकते हैं मेरे हाथ पर, एक डल स्किन है, एक बिल्कुल ग्लोइंग स्किन है। देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आया है। ये अभी के अभी आया है, तो ऐसे ही आपके चेहरे पर आएगा। कमाल कर देगी ये remedy फ्रेंड्स, बहुत अच्छी है, बहुत ही कमाल की remedy है। आपकी स्किन ग्लो करेगी, सारी डेड स्किन रिमूव होगी, स्किन चमकदार बनेगी, निखरी स्किन पाएंगे आप इससे। तो फ्रेंड्स आप इसके बाद कोई भी मॉइस्चराइजर जेल वगैरह लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं इसमें। तो आप इसे ज़रूर यूज करिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो ना ज़रा सी भी, तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट में मुझे बताइएगा कि इससे आपको क्या बेनिफिट हुआ। तो फ्रेंड्स फिर आती हूँ मैं आपके लिए अच्छी सी remedy लेकर। Thank you for watching.